हेलो दोस्तों, आज हम जिस फिल्म को एक्सप्लेन करने वाले हैं उस फिल्म के अंदर एक बेवकूफ़ लड़का स्कूल की सबसे सुंदर लड़की को पटा लेता है और उसके साथ बार बार इंटीमेट भी होता है। उसके बाद फिल्म में आगे क्या होता है ये जानने के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में हम जोनाथन को देखते हैं। जोनाथन एक टीनेजर है और वो अपने स्कूल में पढ़ने वाली मर्लिन नाम की लड़की को बहुत पसंद करता है, पर जोनाथन काफी डरपोक होता है, इसलिए वो मर्लिन से अपने दिल की बात कभी बोल नहीं पाता। एक बार जोनाथन अपनी कार से कहीं जा रहा होता है और वो रास्ते में मर्लिन को जाते हुए देखता है। फिर जोनाथन मर्लिन को देखने लगता है, जिससे उसका ध्यान रोड पर नहीं होता और उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है। इसके बाद जोनाथन अपने घर आता है और उसे अपनी खिड़की से बाहर कुछ आवाजें सुनाई देती है। जोनाथन अपनी खिड़की खोल के बाहर देखता है तो बाहर उसे एक नया लड़का देखता है जिसका नाम जिनी होता है। जिनी टाउन में नया आया था और वो बहुत हैंडसम और कैसेनोवा टाइप का था। इसके बाद जिनी अपनी बाइक से टाउन के चक्कर लगाने लगता है और अचानक उसकी बाइक कैनी नाम के एक लड़के की कार से टकरा जाती है। उसमें से बनी नाम की एक लड़की निकलती है जो कैनी की गर्लफ्रेंड होती है। फिर बनी जिनी के पास आती है और जिनी जैसे ही बनी को देखता है उसे बनी से प्यार हो जाता है। फिर वहाँ पर कैनी आ जाता है और बनी को अपने साथ ले जाता है। इसके कुछ देर बाद जोनाथन जिनी से मिलने आता है और उन दोनों के बीच में दोस्ती हो जाती है। फिर जिनी जोनाथन को बताता है कि इससे पहले वो जिस स्कूल में था वहाँ पर वो दो लड़कियों के साथ इंटीमेट होता हुआ पकड़ा गया था, जिस वजह से उसे स्कूल से निकाल दिया गया था। ये सुनकर जोनाथन को काफी बुरा लगता है क्योंकि जोनाथन अभी तक वर्जिन था। फिर जिनी जोनाथन से पूछता है कि इस टाउन की सबसे हॉट लड़कियां कहाँ मिलेंगी, तो जोनाथन उसे बताता है कि आज शाम को उसे उसके साथ एक मेले में चलना होगा। शाम को जोनाथन और जिनी मेले में जाते हैं और वहाँ पर वो मर्लिन और बनी को देखते हैं जो एक काउंटर में खड़ी होती हैं और वहाँ पर एक गेम होता है जिसके अंदर उन्हें स्पिन करना होगा और उस स्पिन पर जो नंबर आएगा उस नंबर की लड़की को उन्हें किस करना होगा। जोनाथन ये देखकर सोचता है कि उसे मर्लिन को किस करने का अच्छा चांस मिल गया है तो वो स्पिन करता है, पर स्पिन पर एक नंबर आता है और एक नंबर पर रोजेल नाम की एक लड़की होती है जिसे उसे किस करना होता है। जोनाथन को रोजेल बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, पर फिर भी वो रोजेल को किस करता है। इसके बाद जिनी स्पिन करता है और एरो दो नंबर पर आता है। दो नंबर पर मर्लिन खड़ी थी तो जिनी मर्लिन को किस करता है और ये देखकर जोनाथन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। उसके बाद जिनी जोनाथन से कुछ पैसे लेता है और वापस से स्पिन करता है। इस बार एरो तीन नंबर पर आता है जहाँ पर बनी खड़ी थी और फिर जिनी बनी को किस करता है। उसके बाद जिनी जोनाथन के पास आता है और उसको बताता है कि वो बनी से प्यार करता है और उसने ये गेम बनी के लिए ही खेला था। फिर जोनाथन जिनी को बोलता है कि वो मर्लिन को बहुत ज्यादा पसंद करता है। इस पे जिनी जोनाथन को बोलता है कि वो उसे दस दिन के अंदर मर्लिन पटा के दे सकता है और इस बात पर उन दोनों के बीच में शर्त लग जाती है। अगले दिन जिनी जोनाथन को बोलता है कि जब भी मर्लिन यहाँ से आए तो तुम्हें सीधा खड़ा रहना होगा और उसकी आंखों में देखकर बात करना होगा। पर थोड़ी देर बाद जैसे ही मर्लिन वहाँ पर आती है तो जोनाथन सीधा नहीं खड़ा हो पाता और उसको देखते ही नीचे गिर जाता है। ये देखकर जिनी सोचता है कि इस चूते को सिखा पाना तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। इसके बाद जोनाथन स्कूल के अंदर आता है और वहाँ पर कैनी और उसके दोस्त जोनाथन को बहुत परेशान करते हैं। इस पर जिनी जोनाथन को समझाता है कि तुम्हें अपनी लड़ाई खुद ही लड़नी होगी और इन लोगों को एक अच्छा सबक सिखाना होगा। क्लास के अंदर जोनाथन मर्लिन को देखता है कि मर्लिन अपनी दोनों टांगे खोलकर बैठी हुई है। फिर जोनाथन जानबूझकर अपना पेन नीचे गिराता है और पेन उठाने के बहाने से वो मर्लिन की दोनों टांगों के बीच में देख रहा होता है। मर्लिन को देखकर जोनाथन का छोटा चेतन खड़ा हो जाता है और वहीं पर ही क्लास टीचर आ जाती है और जोनाथन को खड़े होने के लिए बोलती है, पर जोनाथन खड़ा नहीं हो सकता था क्योंकि उसका छोटा चेतन खड़ा हुआ था। पर टीचर जबरदस्ती जोनाथन को खड़े होने के लिए बोलती है। फिर जोनाथन खड़ा होता है तो उसका खड़ा चेतन पूरी क्लास देख लेती है और उस पर हंसने लगती है। स्कूल खत्म होने के बाद जिनी जोनाथन के पास आता है और उसको बोलता है कि उसे अभी मर्लिन से बात करनी चाहिए। फिर जोनाथन अपनी साइकिल लेके मर्लिन से बात करने जाता है, पर उसका एक्सीडेंट हो जाता है, जिससे जोनाथन नीचे गिर जाता है। जोनाथन को देखकर मर्लिन उसके पास आती है और एक रुमाल लेकर उसका खून साफ करने लगती है। मर्लिन को अपने इतना पास देख जोनाथन बेकाबू हो जाता है और उसके संतरों को टच करने लगता है, पर यह देखकर मर्लिन को बुरा नहीं लगता, बल्कि वो मुस्कुराने लगती है। इसके बाद जिनी और जोनाथन एक कैफे में बैठे होते हैं और वहाँ पर मर्लिन आ जाती है। जोनाथन सोचता है कि शायद मर्लिन उससे बात करने आई है, पर मर्लिन आकर सीधा जिनी से बात करती है और उसे पूछती है कि क्या वो उसके साथ मूवी देखने जाना चाहेगा। इस पर जिनी उसे हाँ बोल देता है। फिर बाद में जोनाथन जिनी से पूछता है कि मेरे ही दोस्त होते हुए मेरा ही क्यों काट रहे हो। इस पर जिनी जोनाथन को बताता है कि मैं मर्लिन के साथ जा रहा हूँ और तुम बनी को अपने साथ चलने के लिए पूछो, इससे हम चारों एक साथ मूवी डेट पर चले जाएंगे और तुम इस बहाने मर्लिन से भी बात कर लेना। इसके बाद शाम को चारों मूवी देखने जाते हैं और मूवी देखते हुए मैरिलिन जिनी को किस करने लगती है और ये देखकर जोनाथन को काफी बुरा लगता है। वहाँ पर कैनी के कुछ दोस्त भी होते हैं जो जोनाथन और बनी को एक साथ देख लेते हैं और ये बात जाकर वो कैनी को बता देते हैं। थोड़ी देर बाद इंटरवल होती है और जोनाथन और जिनी कुछ खाने के लिए लेने जाते हैं। वहीं पर ही कैनी आ जाता है और वो जोनाथन को परेशान करने लगता है, पर जिनी वहाँ पर आकर उसको बोलता है कि वो बनी को अपने साथ डेट पर लेकर आए तो उसे जो भी बात करनी है उससे करे। फिर कैनी जिनी के पास आकर उसे एक शर्त लगाता है कि उन दोनों को अपनी अपनी कार एक दूसरे के सामने लानी पड़ेगी और एक दूसरे के पास से गुजारनी पड़ेगी। जिनी ये बात सुनकर इस शर्त के लिए मान जाता है। फिर वो दोनों अपनी अपनी कार में बैठकर तैयार होते हैं और एक दूसरे के सामने अपनी कार को लेकर आते हैं और जैसे ही वो कार को घुमाने की कोशिश करते हैं, उन दोनों की कार एक दूसरे से टकराती है और दोनों की कार ही टूट जाती है। फिर जिनी और कैनी अपनी कार से निकलते हैं और आपस में लड़ने लग जाते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर पुलिस आ जाती है और पुलिस को देखकर कैनी वहाँ से भाग जाता है, पर जिनी को पुलिस पकड़ लेती है और उसे अपने साथ उसके घर पर छोड़ती है। घर पहुंचते ही जैसे जिनी के फादर को पता चलता है कि जिनी लड़ाई कर कर आया है, तो उसके फादर वहीं पर ही जिनी को एक थप्पड़ मारते हैं और उसे घर के अंदर ले जाकर बंद कर देते हैं। कुछ दिनों के बाद जिनी स्कूल आता है और वहाँ पर उसे मिलने बनी आती है। बनी जिनी को बताती है कि कैनी उसका बॉयफ्रेंड नहीं है, बल्कि वो दोनों सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। इसके बाद जिनी बनी से पूछता है कि क्या वो उसके साथ घूमने चलना चाहेगी, तो उस पर बनी उसे हाँ बोल देती है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर मैरलिन भी आ जाती है और वो बनी और जिनी को साथ में देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वहाँ से चली जाती है। इसके बाद जोनाथन जिनी से मिलने आता है और अब जिनी अपने डैड की गाड़ी की रिपेयर कराने के लिए एक गैराज में पार्ट टाइम जॉब कर रहा था। तो जोनाथन जिनी के पास आकर उससे पूछता है कि तुम्हें अपना प्रॉमिस याद है कि तुम्हें मर्लिन को मुझे पटा कर देना था। इस पर जिनी जोनाथन को बोलता है कि तुम्हें मर्लिन को सामने से खुद ही अप्रोच करना पड़ेगा। पर जोनाथन जानता था कि अगर उसने मर्लिन को साथ में घूमने के लिए पूछा तो मर्लिन उसे मना कर देगी, पर फिर भी जोनाथन जिनी की बात रखने के लिए मर्लिन को फोन करता है और जैसे ही वो मर्लिन को घूमने के लिए पूछता है तो मर्लिन उसे हाँ बोल देती है। इसके बाद जोनाथन खुश होता हुआ बाहर निकलता है और वो जिनी को बताता है कि मर्लिन ने उसे घूमने के लिए हाँ बोल दिया है। अगले दिन जोनाथन और मर्लिन घूमने जाते हैं और साथ में काफी इंजॉय करते हैं। शाम को जोनाथन मर्लिन को उसके घर छोड़ने जाता है तो घर के अंदर जाने से पहले वो दोनों बाहर ही एक दूसरे को किस करने लगते हैं और यहीं से उन दोनों के बीच में रिलेशनशिप शुरू हो जाता है। कुछ दिनों बाद वो चारों एक फार्म हाउस में घूमने के लिए जाते हैं। वहाँ पर बनी और जिनी बाहर बैठकर आपस में बातें कर रहे होते हैं और दूसरी तरफ जोनाथन और मर्लिन कार में बैठकर एक दूसरे को किस करने लगते हैं। किस करते हुए जोनाथन काफी ज्यादा अग्रेसिव हो जाता है और वो मर्लिन की स्कर्ट में हाथ डालने लगता है। मर्लिन जोनाथन को मना कर रही होती है कि यहाँ पर उसे सब देख लेंगे, पर जोनाथन मर्लिन की बात नहीं मानता और उसके अंडरगारमेंट को उतार देता है। फिर अचानक ही कार का दरवाजा खुल जाता है और वो दोनों वैसे ही बाहर गिर जाते हैं। बाहर बनी और जिनी भी आ जाते हैं और उन दोनों को देखकर हंसने लग जाते हैं। अगले दिन जोनाथन को मर्लिन का फोन आता है और मर्लिन उसे बताती है कि उसके पेरेंट्स कुछ दिनों के लिए घर से बाहर गए हैं। ये सुनकर जोनाथन काफी खुश हो जाता है और सीधा मर्लिन के घर पर आ जाता है।
वहाँ पर वो दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं और एक दूसरे को किस करने लगते हैं। किस करने के बाद जोनाथन मर्लिन के कपड़े उतार देता है और फिर वो दोनों साथ में इंटीमेट होने की कोशिश करते हैं। इंटीमेट होते वक्त जोनाथन कोई प्रोटेक्शन यूज़ नहीं कर रहा था, इसलिए मर्लिन जोनाथन को बोलती है कि तुम अपना सामान मेरे अंदर मत छोड़ देना। इस पर जोनाथन मर्लिन को बोलता है कि तुम चिंता मत करो, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। पर इंटीमेट होते वक्त जोनाथन को ध्यान नहीं रहता और उसका सारा सामान मर्लिन के अंदर ही छूट जाता है। फिर मर्लिन घर से बाहर देखती है कि उसके पेरेंट्स वापस घर आ चुके हैं। ये देखकर वो जोनाथन को वहाँ से भागने के लिए बोलती है तो जोनाथन उसकी छत से होता हुआ नीचे उतरने की कोशिश करता है, पर जब जोनाथन नीचे उतर रहा होता है तो मर्लिन की मॉम उसे ऐसा करते हुए देख लेती है। अगले दिन जिनी बनी के पास आता है और उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछता है, पर बनी जिनी को मना कर देती है और उसको बताती है कि आज रात को वो अपने पेरेंट्स के साथ डिनर कर रही है। उसी शाम जिनी बनी को सरप्राइज देने के लिए उसके घर में छुपकर जा रहा होता है और वो वहाँ पर कैनी को उसके घर पर जाते हुए देखता है। जिनी ये देखकर समझ जाता है कि बनी ने उसे झूठ बोला था। अगले दिन स्कूल में बनी जिनी के पास आती है तो जिनी उससे बात नहीं कर रहा होता। फिर बनी जिनी से पूछती है कि तुम्हें क्या हुआ है, तो जिनी उसको बताता है कि कल शाम को मैं तुम्हारे घर आया था और मैंने वहाँ पर कैनी को आते हुए देखा। फिर बनी जिनी को बताती है कि कैनी बहुत ज़्यादा अमीर है, इसलिए मेरे पेरेंट्स मेरी शादी उसे कराना चाहते हैं। तुम उतने अमीर नहीं हो, इसलिए मैं तुम्हारे बारे में अपने पेरेंट्स को नहीं बता सकती। ये सुनकर जिनी को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वो बनी से लड़ाई कर कर वहाँ से चला जाता है। शाम को जिनी और जोनाथन एक मूवी देखने के लिए जाते हैं तो वहाँ पर कैनी आ जाता है और वो जिनी को चिढ़ाने लगता है। फिर जिनी को भी गुस्सा आ जाता है और वो कैनी के साथ लड़ने लगता है। इस पर जोनाथन भी जिनी का साथ देने के लिए आता है और वो भी उनके साथ लड़ने लगता है। थोड़ी देर बाद थिएटर के ऑनर वहाँ पर आ जाते हैं और जिनी को जो भी नुकसान हुआ है उसका पैसा देने के लिए बोलते हैं। घर आने के बाद जब जिनी के फादर को पता चलता है कि जिनी वापस लड़कर आया है तो उसके फादर उसको घर से बाहर निकाल देते हैं। कुछ दिनों बाद बनी आकर जोनाथन से जिनी के बारे में पूछती है तो जोनाथन बताता है कि उसे भी नहीं पता कि वो कहाँ पर गया है और उसने स्कूल भी छोड़ दिया है। अब जिनी स्कूल से जा चुका था, इसलिए कैनी और उसके दोस्त वापस से जोनाथन को बुली करना शुरू कर देते हैं। कुछ देर बाद मर्लिन जोनाथन के पास आती है और उसको बताती है कि उसका एक पुराना दोस्त इस टाउन में वापस आया है और वो उसके साथ स्कूल के प्रोम नाइट में जाना चाहती है। पर अब जोनाथन काफी मेच्योर हो गया था, इसलिए उसे मर्लिन की बात का बिल्कुल भी दुख नहीं होता। वो मर्लिन को बोलता है कि भाड़ में जाओ और उसे ब्रेकअप करके वहाँ से चला जाता है। इसके बाद शाम को जोनाथन जिनी को एक स्टोर में मिलता है और उसे अपने साथ स्कूल की प्रोम नाइट पर चलने के लिए बोलता है। फिर जोनाथन और जिनी साथ में प्रोम नाइट पर पहुंचते हैं और वहां पर जिनी बनी को कैनी के साथ डांस करते हुए देखता है। जिनी को ये देखकर काफी बुरा लगता है और वो सीधा बाहर चला जाता है। उसके बाद जब बनी को पता चलता है कि जिनी वहाँ पर आया था तो बनी जिनी को ढूंढने बाहर आती है, पर जब तक बनी बाहर पहुंचती है जिनी वहाँ से जा चुका होता है। इसके बाद जोनाथन जिनी के पास आता है तो जिनी बताता है कि वो बनी को बहुत ज़्यादा प्यार करता है। इस पर जोनाथन जिनी को बोलता है कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए बनी को लेकर आऊँगा। फिर जोनाथन बनी के पास जाता है और उसको बोलता है कि मुझे मालूम है कि जिनी कहाँ पर है, और वो बनी को अपने साथ बाइक पे बिठाकर जिनी के पास ले आता है। फिर बनी जिनी से बात करती है और उन दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो जाता है। फिर वो दोनों जोनाथन के पास आते हैं और बनी जोनाथन को बोलती है कि तुम जाकर मेरे डैड को बोल देना कि मैं जिनी के साथ कहीं दूर जा रही हूँ और वो उसकी चिंता ना करें। और ये बोलकर वो दोनों शहर छोड़कर वहाँ से चले जाते हैं। अगले दिन जोनाथन बनी के डैड के पास जाता है और उनको बोलता है कि बनी जिनी के साथ कहीं दूर चली गई है और आप उन दोनों की चिंता मत करना।
इसके बाद अगले दिन जोनाथन अपनी कार लेकर आता है और अपनी कार से कैनी की कार पर टक्कर मारता है और उसकी कार पर बार बार टक्कर मारता है जब तक उसकी कार टूट नहीं जाती। ये देखकर कैनी काफी ज्यादा डर जाता है और वो जोनाथन से पंगा लेना भी बंद कर देता है। फिर जोनाथन रोजेल के पास आता है और उसे अपने साथ डेट पर चलने के लिए पूछता है। रोजेल वही लड़की है जिसने फिल्म की शुरुआत में जोनाथन को किस किया था। रोजेल पहले से ही जोनाथन को पसंद करती थी, इसलिए वो जोनाथन को हाँ बोल देती है। फिर जोनाथन अपनी टूटी हुई कार लेकर वहां से चला जाता है और फिल्म यहीं खत्म हो जाती है।